Hello friends and dear students, welcome you my YouTube channel. बच्चों, अगर हम बात करें एनसीईआरटी की, तो एनसीईआरटी में आपको 10 यूनिट पढ़ने होते हैं और प्रत्येक यूनिट में आपको एक वैज्ञानिक के बारे में भी पढ़ना होता है। तो बच्चों, हम आपके लिए आज से एनसीईआरटी टॉप 10 साइंटिस्ट की सीरीज़ की शुरुआत करते हैं, जिसमें आज हम आपका परिचय Ernst Mayr से कराएंगे। बच्चों, अगर हम बात करें Ernst Mayr के जन्म की, तो इनका जन्म 5 जुलाई 1904 को केम्पटन जर्मनी में हुआ था और इनकी मृत्यु 100 साल की आयु में 3 फरवरी 2004 को हो जाती है। बच्चों, ये एक एवोल्यूशनरिस्ट बायोलॉजिस्ट थे। इनका विशेष फोकस जो है एवोल्यूशन की तरफ था। बच्चों, इन्हें डार्विन ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी कहा जाता है। बच्चों, इन्हें 20वीं सदी का डार्विन कहा जाता है। He was the one of the hundred greatest scientist of all time. बच्चों, अब तक के 100 वैज्ञानिकों में से इन्हें एक विशेष वैज्ञानिक का दर्जा भी दिया जाता है। बच्चों, इन्हें बायोलॉजी के क्षेत्र में 3 अलग-अलग पुरस्कार दिए गए, जिसे ट्रिपल क्राउन ऑफ बायोलॉजी या जीव विज्ञान के 3 ताज की संज्ञा दी जाती है। बच्चों, इन्हें बाल्जन प्राइज 1983 में दिया गया। इंटरनेशनल प्राइज फॉर बायोलॉजी इन्हें 1994 में दिया गया और क्राफोर्ड प्राइज 1999 दिया गया। बच्चों, इन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया है जिसे बायोलॉजिकल स्पीशीज कॉन्सेप्ट कहा जाता है। आपसे आपके नीट के एग्जामों में या अदर कॉम्पिटिटिव एग्जामों में पूछा जा सकता है, who give biological species concept. तो इसके लिए आप याद रखिएगा, Ernst Mayr के द्वारा ही बायोलॉजिकल स्पीशीज कॉन्सेप्ट को दिया गया है। Please like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you.